नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे WPC wall work कैसे इंस्टॉल किया जाता है, इसका रेट क्या रहता है, इसको इंस्टॉल करने की प्रोसेस क्या होता है और ये क्या पीवीसी पैनल जो लगती है उससे सस्ती होती है या महंगी होती है, कहाँ कहाँ हम इसका यूज कर सकते हैं, ये सभी डिटेल्स आज की वीडियो में हम देखेंगे। तो चलिए, एक बेडरूम में वर्क चल रहा है, वहाँ पे मैं आपको लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ इसके सभी डिटेल्स, जैसा कि आप अभी वीडियो में देख रहे हैं। दोस्तों ये जो WPC का जो पैनल आता है, ये पीवीसी की तरह ही इसके पैनल जो 8 फीट 9 फीट या 10-10 फीट इसके लम, जो लंबाई है ये आता है। इसको इंस्टॉल करने के लिए इसके साथ में ही जैसा आप देख रहे हैं इसके पत्ती आता है, जिसको तीन तीन दो दो फीट पे तीन तीन दो दो फीट की दूरी पे इसको सेट करके और इसमें ड्रिलिंग किया जाता है और फिर फास्टनर की मदद से इसको अच्छे तरह से कस दिया जाता है, जिससे कि जो जब दो सीट लगे तो आपस में वे ज्वाइंट अच्छे तरीके से बना पाए। और दोस्तों क्योंकि इसमें डिज़ाइन बनी होती है, गैपिंग बना होता है, तो इसके जो गैप है, जो ज्वाइंट है, वे नहीं दिखता है और काफ़ी ये जब लग जाता है तो बहुत ही अच्छा लुक देता है। दोस्तों बात करें कॉस्ट की, तो इसकी जो कॉस्ट है, इंस्टॉल करने की कॉस्ट है, वे सत्तर रुपये से लेकर और सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपके वॉल पे अगर लगा रहे हैं तो रेट आएगा। वैसे इसका जो रेट है ये पैनल के हिसाब से भी लगता है, जैसे कि इसका जो सीट है पर सीट के हिसाब से भी इसको इंस्टॉल करने के रेट लग सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर मैंने देखा है इसका जो रेट है स्क्वायर फीट में, जैसे जो भी आपकी वॉल है वहाँ पे जो भी एरिया बनता है उसमें सत्तर से सौ रुपये तक ये रेट लगती है। दोस्तों बात करें कहाँ कहाँ इसका वर्क करवा सकते हैं, तो अभी आपने देखा बेडरूम में इसका वर्क हो रहा था, ये फ्रंट एलिवेशन है, यहाँ भी इसका वर्क हो रहा है। इसी प्रकार से अगर कोई विंडो के ऊपर कोई एलिवेशन बना है वहाँ पर भी इसका वर्क किया जा सकता है। शॉप में, ऑफिस में, इन सभी जगह पर इसका यूज अभी ज़्यादातर किया जाता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया ये पीवीसी से थोड़ा हार्ड मटेरियल होता है, तो इस वजह से ये इसके रेट भी उससे ज़्यादा होता है। तो दोस्तों मुझे लगता है जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था वही मैं आपको बता चुका हूँ। फिर भी आपके कोई सवाल या सुझाव रह गया हो तो मुझे कमेंट में जरूर लिखिए, मैं कोशिश करूंगा आपको जो भी क्वेरीज होगा उस पर अगला वीडियो बनाने की। वीडियो में मेरे साथ यहाँ तक बने रहने के लिए आपको दिल से धन्यवाद।